तो गाइस बहुत बहुत स्वागत है आपका इस मेरे YouTube channel में जिसका नाम है Khan edit. एंड गाइस आज की जो हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं वो बनाने वाले हैं Vijay mahar की फोटो में से बहुत ही भयंकर फोटो जो कि ये वाली है। एंड गाइस अगर आप इनको बहुत दिन से फॉलो करते हो तो गाइस इन्होंने यार अभी हाल ही में इंस्टा पे एक ये वाली फोटो अपलोड करी है और काफ़ी गजब की, काफ़ी कमाल का ये कॉन्सेप्ट है, मुझे काफ़ी पर्सनली गजब का लगा। तो चलो आज हम इसी के बारे में वीडियो बनाने वाले हैं। एंड गाइस अब बात ये आती है कि इसका पोस्ट कैसे क्लिक करना है। तो गाइस पोस्ट भी काफ़ी आसान है, बिल्कुल सेम इसी प्रकार से आपको ये फोटो क्लिक कर लेनी जैसे कि आपको इनके फोटो में दिख रही है। एंड टेंशन मत लेना क्योंकि भाई साहब ने कपड़े नहीं पहने हुए हैं, तो आप कोई भी लाइट कलर का कपड़ा यानी कि टी शर्ट आप पहन सकते हो। और बाद में हम लोग क्या करेंगे गाइस, बाद में हम लोग उसके पंख को यानी कि पर को और टी शर्ट को दोनों को कलर को मैच करा देंगे। तो गाइस फोटो काफ़ी कमाल की बन जाएगी। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसको एडिटिंग करना है।
सो गाइज यहाँ से जो इसका मेन बैकग्राउंड है वो ओपन हो चुका है। एंड यहाँ से यार आप देखें कि इसके चारों तरफ सिर्फ आग ही आग समझ में आ रही है, ठीक है। तो इसके जो मेन का जो इसका बीच वाला जो सेंटर था जिसमें मॉडल स्टैंड था, मॉडल वहाँ पर खड़ा हुआ था, तो उसको मैंने रिमूव कर दिया है। एंड उसको रिमूव करने के बाद मैंने अच्छा सा बैकग्राउंड मॉडिफाई कर दिया, ठीक है। एंड इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। एंड बढ़ते हैं अपनी आगे एडिटिंग में। तो यहाँ जाएंगे हम लोग गाइज add photo में एंड जो इसका मेन मॉडल है उसको हम लोग ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ से आप एक चीज़ देखो, इसका मैंने बैकग्राउंड पहले से इरेज कर रखा है, ठीक है। अगर आपको ये सब करना नहीं आता है तो उसकी भी वीडियो की लिंक नीचे आपको मिल जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे एंड यहाँ से इसको सही से स्टैंड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से कुछ गाइस इतना सही लग रहा है। एंड अभी इसका जो विंग्स है उसको भी हम लोग ऐड करके देखते हैं कि हमारा जो एडजस्टमेंट है वो सही है कि नहीं सही है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे एंड इसके पीछे पीठ में हम लोग चिपका देंगे, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं कुछ इतना, ठीक है। तो यहाँ से गाइस ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। एंड थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं, बस इतना, ठीक है। तो ये चीज़ गाइस यहाँ से बिल्कुल मस्त लग रही है। एंड यहाँ से जो इसका जो एडजस्टमेंट है वो हो चुका है। एंड इसमें गाइस हम लोग इसको थोड़ा सा ब्लैकनेस में कन्वर्ट करने वाले हैं। कहाँ कहाँ करेंगे गाइस, यहाँ इसका जो पीठ का एरिया है वहाँ पर हम लोग हल्का सा डार्क कर देंगे, ठीक है। कैसे करना है आप इसको देखिए सही से। यहाँ से गाइस जाएंगे डुप्लीकेट लेयर पे और इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट करेंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ से इसको हम लोग इस पर सेट कर देंगे, ठीक है। बिल्कुल बराबर से करना है हमें कुछ इस तरीके से। एंड गाइस यहाँ से जाएंगे हम लोग एडजस्ट में एंड इसका जो कंट्रास्ट है वो कर देंगे कुछ इतना एंड ब्राइटनेस करेंगे थोड़ी सी कम, कुछ इतनी। एंड यहाँ से इसकी जो क्लियरिटी है वो हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे कुछ इस तरीके से। एंड जो इसका सैचुरेशन वाला पार्ट है वो हम लोग कर देंगे कुछ इतना, ठीक है, इतना, ठीक है। तो इसको हम लोग कुछ इतना करना है कि हमारा जो पर है उससे हमारी जो टी शर्ट है वो बिल्कुल मैच कर जाए, ठीक है। तो इसको फ़िलहाल कुछ इतना रखेंगे एंड इसको हम लोग करेंगे गाइस इरेज, ठीक है। कैसे करना है, इसको यहाँ से इरेज में क्लिक करेंगे एंड इन्वर्ट करेंगे एंड यहाँ से इन्वर्ट करेंगे कुछ इस तरीके से। एंड गाइज हमें अपना जो फेस का एरिया है उसको हम लोग फिक्स कर लेंगे इस तरह से गाइस, ठीक है। तो ये डबल लेयर ऐड करने से गाइस इतनी यहाँ से आसानी हो जाती है। तो गाइस अगर आपको ये सब ट्रिक पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर सकते हो। तो गाइज़ यहाँ से इतनी चीज़ें हो चुकी हैं एंड इसको हम लोग चेक कर सकते हैं कि हमारा हुआ है कि नहीं हुआ। ठीक गाइज़, काफ़ी तगड़ा लग रहा है। एंड यहाँ से हम लोग करेंगे फ़ोटो को डन एंड अभी हम इसको इसके नीचे करेंगे, इस लेयर के नीचे मूव टू डाउन, ठीक है। तो इससे हमारा गाइस क्या हुआ, इससे हमारा ये हुआ कि जो इसका विंग्स है वो ऊपर आ गया, ठीक है। एंड अभी हम लोग विंग्स को भी ठीक से सेट कर लेंगे। तो गाइस कुछ इतना सही लग रहा है। एंड यहाँ से फ़ोटो को कर देंगे गाइस डन, ठीक है, कुछ इतना, ठीक है। एंड अभी हम लोग जाएंगे ऊपर टूल्स में एंड यहाँ से एडजस्ट पे और जो फ़ोटो की सैचुरेशन है वो हम लोग कर देंगे कुछ इतना, ठीक है, बस इतना। एंड अभी गाइस देखो बिल्कुल फ़ोटो हमारी बिल्कुल मैच लग रही है, ठीक है। एंड यहाँ से जो इसकी हाईलाइट्स है वो हम लोग कर देंगे कुछ इतनी एंड शेडो को हम लोग ऊपर चढ़ा सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ से गाइस कंट्रास्ट को हम लोग थोड़ा सा नीचे कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ से गाइस कर देंगे डन। तो मेरे भाई यहाँ से जो हमारा जो एडजस्टमेंट था वो हो चुका है एंड फोटो हमारी लगभग लगभग बिल्कुल अच्छी बन गई है। एंड यहाँ से गाइस एक चीज़ हम लोग करेंगे, वो क्या करेंगे, इसकी शेडो क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आओ उसी पे add photo में एंड एक फिर से वही हम लोग को मॉडल ऐड कर लेना है। तो यहाँ से मैंने ऐड में क्लिक किया एंड यहाँ से करेंगे इसको क्रॉप ठीक से, ठीक है। तो इतना पार्ट की हमें ज़रूरत पड़ सकती है तो इसको करेंगे क्रॉप एंड इसको गाइस पलटा देंगे, उल्टा कर देंगे कुछ इस तरीके से एंड इसको हम लोग इस तरफ पलटा देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये चीज़ भी काफ़ी गजब की लग रही है एंड बिल्कुल ठीक से आपको इसी में इसको ज्वाइंट कर देना होगा, ठीक है। काफ़ी गाइस कमाल की ये भी ट्रिक है एंड अगर आपको ये सब ट्रिक पसंद आ रही हो तो यार वीडियो को लाइक कर सकते हो, ठीक है। और गाइस यहाँ से हम लोग इसको सही से इरेज कर देंगे, ठीक है।
तो मेरे भाई यहाँ से हमारा जो रिमूव था वो हो चुका है एंड यहाँ से करेंगे डन। एंड यहाँ जो इसकी ऑपेसिटी है वो हम लोग कुछ इतनी कर देंगे, ऐसा लगे कि इसका जो मिरर है वो इसके पानी में रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरह का सीन हमें क्रिएट करना है। एंड यहाँ से इसका जो अमाउंट है वो आप 16 या 17 के आसपास रख सकते हो अपने फ़ोटो के हिसाब से, आपकी फ़ोटो में अलग हो सकता है, ठीक है। तो अपना आप करके देख लेना। एंड यहाँ से यार फ़ोटो को कर देंगे डन, ठीक है। तो गाइज़ ये भी चीज़ काफ़ी कमाल की हो चुकी है। तो गाइज़ यहाँ से इतना काम गाइज़ हमारा हो चुका है। एंड यहाँ से हमें कुछ कलर वगैरह इसमें ऐड करने, वो गाइज़ हम लोग काम करेंगे ड्रॉ टूल के अंदर। तो यहाँ से ड्रॉ में जाएंगे एंड यहाँ से लेंगे एक सिलेक्शन, मतलब एक सैम्पल कलर, ठीक है। सही से नहीं आया, फिर से लेते हैं। यहाँ से कुछ ये कलर चूज़ करेंगे गाइज़, ठीक है। एंड इस पे जाएंगे, इसको थोड़ा सा आग टाइप का कलर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ से ब्रश में हम लोग क्लिक करेंगे एंड इसका जो साइज़ है आप देख सकते हो, ठीक है। एंड हमको बस क्या करना है, हल्का हल्का बस पेंट कर देना है, ठीक है। यहाँ पर पेंट करना है एंड यहाँ पर हमको गाइस पेंट करना होगा एंड हल्का पेंट यहाँ भी कर सकते हैं, ठीक है। एंड अभी इसको आप रिमूव कर लो, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम लोग सही से रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ से आप इस लेयर का आफ्टर बिफोर देख सकते हो कि हमारे लेयर में क्या फ़र्क पड़ा है। तो यहाँ पर लेयर पे क्लिक करेंगे and before and after, before and after, ठीक है। काफ़ी गजब का लुक यहाँ से आ चुका है। एंड यहाँ हम हल्का सा मार सकते हैं, सॉरी गलती हो गई, इसको हम लोग वापस से करेंगे। एंड यहाँ से हमें ब्रश का साइज़ हमारे ख्याल से ये फिर से चेंज हो गया है, तो इसको सही से एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ से गाइस हम पेंट कर देंगे अपने, और जहाँ जहाँ हमारा आग की लपटें लग रही हैं वहाँ हम लोग पेंट कर देंगे हल्का हल्का, ठीक है गाइस। एंड यहाँ से गाइस अब आपको लेना है वाइट कलर एंड वाइट पे हम लोग क्लिक करेंगे। एंड गाइस जहाँ जहाँ हमें आसमान में शाइनिंग चाहिए वहाँ वहाँ हम लोग सिंपल क्लिक कर सकते हैं, मतलब पेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैं इसको करता हूँ फिर मैं आपको दिखाता हूँ।
तो गाइज़ ये देखिए हमारी फ़ोटो में कितना फ़र्क पड़ चुका है। एंड यहाँ से इस लेयर का हम लोग after before, before and after देख सकते हैं, ठीक है। देखो गाइज़ कितना कमाल का लुक यहाँ से बन चुका है। एंड यहाँ से एक लेयर हम लोग और लेंगे एंड अभी हमें जहाँ जहाँ डार्क टोन चाहिए अपने फ़ोटो में वहाँ पर हम लोग पेंट करेंगे। तो ब्लैक कलर यहाँ से चूज़ कर लेते हैं एंड यहाँ से हम लोग अपनी फ़ोटो को थोड़ा सा डार्क कर देंगे, ठीक है। और गाइस यहाँ जो इसका रिजल्ट है वो आप देख सकते हो, ये देखिए before and after, before and after. तो गाइज़ ये सब छोटी मोटी चीज़ें मिलकर फ़ोटो को हमारी बहुत ही रियलिस्टिक बनाती हैं एंड बिल्कुल प्रोफेशनल वाला जो लुक होता है वो इसमें क्रिएट होता है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग इस लेयर को सेव कर लेंगे, मतलब पूरी लेयर को, ठीक है। तो मर्ज भी कर सकते हैं, इससे कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, लेकिन फिर भी मर्ज कर लेते हैं, ठीक है। एंड यहाँ से गाइज जो हमारा PicsArt में वर्क था वो कंप्लीट होता है, ठीक है। एंड यहाँ से इसको हम लोग सेव करेंगे एंड गाइज ले चलेंगे इसको लाइटरूम ऐप में एंड वहाँ पर इसकी गाइज अच्छी सी कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं। तो चलो देखते हैं कैसे करते हैं। तो गाइज़ यहाँ से हम लोग आ चुके हैं लाइटरूम एप्लीकेशन में एंड गाइज़ जो फोटो है वो मैंने ऐड कर ली, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ से फ़ोटो को हमको थोड़ी सी डल करना होगा, तो उसके लिए हम लोग लाइट पे क्लिक करेंगे एंड जो एक्सपोजर है वो हम लोग थोड़ा सा कम कर सकते हैं एंड कंट्रास्ट को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेंगे, हाईलाइट्स को थोड़ी सी बढ़ाएंगे, शेडो को हम लोग करेंगे अपने हिसाब से एंड वाइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं। ब्लैकनेस को गाइस थोड़ा सा हम लोग बढ़ा देंगे क्योंकि गाइस हमारे बाल में डिटेल बहुत कम दिख रही है, तो इसके लिए हमको अपनी ब्लैकनेस को बढ़ाना होगा। और यहाँ से गाइस जाएंगे टेम्परेचर वाले ऑप्शन पे एंड यहाँ से जो सैचुरेशन है वो हम लोग थोड़ा सा बढ़ा देंगे। क्यों? क्योंकि गाइस यहाँ से हमको वाइब्रेंस कम करना है, ठीक है, कुछ इतना करना है। एंड यहाँ से गाइस जाएंगे हम लोग मिक्स वाले टूल पर और यहाँ से अपने फेस की जो वैल्यू है वो हम लोग कुछ रखेंगे इतनी एंड रखें कुछ इतना गाइस। तो यहाँ से गाइस कुछ इतना सही लग रहा है। एंड यहाँ से ब्लू वाले पार्ट को हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं ताकि हमारी फ़ोटो हल्की सी ब्लू टोन पे चली जाए। एंड यहाँ से डन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ से नीचे आ जाओ क्लैरिटी वाले ऑप्शन पे, इसका जो टेक्सचर है वो हम लोग करेंगे कुछ इतना। एंड यहाँ से जो इसकी क्लियरिटी वो हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड वेगनेट को गाइस, सॉरी वेगनेट नहीं, इसको वेनिएट बोलते हैं। एंड वेनिएट को गाइस यहाँ से रखें कुछ इतना, ठीक है गाइस। एंड गाइस इसके कम करने के बाद गाइस जो हमारा फोटो में लुक लग रहा है वो भी काफ़ी कमाल का लग रहा है। एंड यहाँ से फ़ोटो करेंगे थोड़ा सा शार्प। एंड अगर आपके फ़ोटो में नॉइज़ आ गई है तो गाइस यहाँ से उसको रिड्यूस कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी यहाँ से ऑप्शन आपको दिखता है। तो गाइस यहाँ से हमने अपनी पूरी तरह से एडिटिंग कंप्लीट कर ली है, ठीक है। तो गाइस वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो यार वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, ठीक है। एंड यार ऐसे ही मज़ेदार वीडियो और देखने के लिए आप कमेंट कर सकते हो कि आपको किस तरह का कॉन्सेप्ट चाहिए, ठीक है।
तो उसके लिए यार मैं हमेशा आपके लिए हाजिर रहूँगा कि यार कोशिश करूँगा कि मतलब आपको गज़ब से गज़ब, अच्छा से अच्छा आपको कंटेंट मिले। तो गाइस चलिए मिलते हैं अगले किसी भयंकर सी वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दो एंड गुड बाय।